जिस तरह से स्टूडेंट एक्सीलरेशन होता है उसी तरह से एक वर्ड और है RETARDATION RETARDATION क्या होता है? जैसे मान लो अगर किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी यूनिफॉर्मली डिक्रीज हो रही है, जैसे पहले जो स्पीड है मान लीजिए 100 मीटर पर सेकंड से एक ट्रेन चल रही है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? 100 मीटर पर सेकंड। मान लीजिए एक मिनट के बाद में उसकी वेलोसिटी हो गई 80, फिर एक मिनट के बाद में हो गई 60, फिर हो गई 40, तो उसकी जो वेलोसिटी है वो क्या हो रही है? कम होती जा रही है, वेलोसिटी में चेंज हो रहा है। ओके, तो जब वेलोसिटी में चेंज हो रहा है और वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है तो आप कहोगे सर वेलोसिटी में चेंज है तो आप उसे एक्सीलरेशन बोल दीजिए। तो स्टूडेंट उसको हम एक्सीलरेशन ना बोलकर रिटार्डेशन बोलते हैं। ओके, तो रिटार्डेशन को सिर्फ और सिर्फ आप इतनी सी डेफिनेशन ध्यान रखें, negative acceleration is called retardation. अब आप सोचोगे सर नेगेटिव कैसे आ गया? जैसे मान लीजिए ट्रेन यहाँ पर खड़ी हुई है, उसकी वेलोसिटी मीटर पर सेकंड है, ओके, इनिशियल वेलोसिटी। ओके, अब ट्रेन हम कैसे बनाएं? चलो ट्रेन को छोड़ो और कार के पीछे पड़ जाओ, वही मर्सिडीज वाली कार बना दी है, है ना। और मान लीजिए आपके दो सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी, ठीक है, 80 मीटर पर सेकंड हो गई, ठीक है। टाइम कितना लगा है? दो सेकंड। तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? 100। पहले कितनी थी? 100, बाद में कितनी हो गई? 80। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं फाइनल वेलोसिटी से, v बोलते हैं। तो आप मुझे बताइए कि मैंने आपको जब एक्सेलरेशन के बारे में बताया था तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला बताया था a equal v minus u upon t। V के बारे में बताया था, v final velocity होता है, u initial velocity होता है और t time होता है। तो बताइए फाइनल कितनी है? 80, इनिशियल कितनी है? 100, और टाइम कितना लगा है उसे? दो सेकेंड। हंड्रेड में से ट्वेंटी, एटी में से हंड्रेड को माइनस करेंगे तो माइनस ट्वेंटी अपॉन टेन। तो यहाँ पर जो एक्सेलरेशन आ रहा है वो कितना आ रहा है? Ten metre per second square, वो भी माइनस में। तो इसको हम एक्सेलरेशन ना बोलकर क्या बोलते हैं? रिटार्डेशन। समझ गए? Negative acceleration is called retardation. Okay, अगर आप रिटार्डेशन का ग्राफ प्लॉट करोगे तो ग्राफ, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का ग्राफ तो ऐसे आता है, और कौन सा ग्राफ होता है ये? वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ होता है। लेकिन जब आप रिटार्डेशन का ग्राफ प्लॉट करोगे वेलोसिटी वर्सेस टाइम, अगर यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है तो ग्राफ जो लाइन है वो नीचे जाएगी। ओके, ऊपर जा रही है तो वेलोसिटी इंक्रीज होती चल रही है, और ग्राफ अगर नीचे जा रहा है तो इसका मतलब वेलोसिटी में डिक्रीज हो रहा है। ये ग्राफ किसका रहेगा? रिटार्डेशन का रहेगा। और रिटार्डेशन भी यूनिफॉर्म हो सकता है और रिटार्ड नॉन यूनिफॉर्म भी हो सकता है। जैसे अभी मैंने बताया यहाँ पे हंड्रेड है, फिर एटी हुई, फिर सिक्सटी हो गई, फिर फोर्टी हो गई, फिर ट्वेंटी हो गई, फाइनली जीरो हो गई। तो ये जो यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन रिटार्डेशन है वो यूनिफॉर्म है। अगर पहले हंड्रेड है, फिर एटी हो गई, फिर सेवेंटी हो गई, फिर थर्टी हो गई, फिर टेन हो गई, इस तरह से कम हो रहा है तो वो नॉन यूनिफॉर्म रिटार्डेशन रहेगा।